एक लड़की चिल्ला चिल्ला कर रोते हुए कहती है कि राजपूत लोग चूड़ी पहन ले, राजपूत लोग साड़ी पहन ले, विजय यादव के इतना हिम्मत रहे का। वो लड़की कहती है कि अब अगर मार के बदले मार तो लाश के बदले लाश। लड़की का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। छपरा के मुबारकपुर गांव में क्या हुआ है इसके बारे में आप सबको पता चल चुका होगा, या आप इसके बारे में पूरी जानकारी नहीं जानते हैं तो वो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। लेकिन अब तक क्या कुछ हुआ है तो एक पक्ष लगातार कह रहा है कि राजपूत होने के कारण तीन लड़कों को विजय यादव जो मुखिया पति है उसके तरफ से पिटवाया गया, और इतना पिटवाया गया कि एक युवक जो था जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो राजपूत था, वो दुनिया छोड़कर चला गया। जो गंभीर, जो दो लोग बचे हैं, दो युवक हैं, वो गंभीर अवस्था में इलाज करा रहे हैं। और इसी को लेकर Twitter पर हैशटैग Chhapra Rajput नरसंहार, इसके कई हजार पोस्ट आपको दिख जाएंगे। मतलब कि ये मामला Twitter पर ट्रेंड करने लगा। इधर बिहार में पूरा का पूरा यादव और राजपूत की लड़ाई बन चुकी है। छपरा में पुलिस कह रही है कि अगर अफवाह के लिहाज से एक शब्द भी बोलेंगे तो आपको उठा लिया जाएगा। मतलब कि प्रशासन जो है वो कानून व्यवस्था संभालने के पीछे लगी है। एक आध लोगों की गिरफ्तारी हुई है। आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे कि पूरा का पूरा मामला क्या है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।
हाय, अ, मेरा नाम सौम्या प्रबल है। मैं वीएम अकेडमी की स्टूडेंट हूँ। मैं ह्यूमैनिटीज़ पढ़ रही हूँ और ह्यूमैनिटीज़ से ही ट्वेल्थ कर रही हूँ और मैं वीएम अकेडमी में इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए आती हूँ। यहाँ का माहौल मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत प्रोफेशनल है, बहुत स्टूडेंट फ्रेंडली है एंड टीचर्स स्पेशली टाइम देते हैं, इंडिविजुअल डाउट्स क्लियर करते हैं। मुझे सुधीर सर के पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा लगता है। कम ऐसे सेंटर्स हैं जो स्टूडेंट्स को वैसे प्रिपेयर करते हैं बोर्ड्स के लिए, सी के लिए, डिफरेंट पर्पसेस के लिए, एंड उसके लिए VM Academy is really good. मैं बाकियों को भी यही सजेशन देती हूँ कि uh, यहाँ इनरोल करें।
छपरा के मुबारकपुर गांव में हुआ क्या था तो इसकी कहानी शुरू से सुनिए। आरोप लगा कि मुखिया पति के ऊपर किसी ने फायरिंग कर दी। अब कथित तौर पर जो फायरिंग हुई उसमें तीन लड़कों को उठा लिया गया। अब तीन लड़के जो उठाए गए वो तीनों के तीनों राजपूत हैं, मतलब कि तीनों के तीनों एक ही जाति से ताल्लुक रखते थे। अब इसके बाद वहां पर कहा गया कि एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें बताया जाता है कि वो लड़के विजय यादव जो मुखिया पति हैं उनके ही मतलब जगह पर हैं, उनके अपने फार्म हाउस पर हैं, या उनका जो जगह है उस पर उन्होंने बंधक बनाकर रखा है। और वहीं पर उनकी इतनी पिटाई कर दी गई कि एक लड़का दुनिया छोड़कर चला गया। दो लड़के इतनी गंभीर अवस्था में घायल हैं कि वो जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। और इसी बीच पूरा का पूरा मामला गरमाने लगा। अब सीधे तौर पर लड़ाई यादव वर्सेज राजपूत की बन चुकी है। एक तरफ एक लड़की का वीडियो वायरल होता है जो उन्हीं लड़कों में से किसी के परिजन का एक वीडियो है जिसमें वो लड़की कहती है कि राजपूत सन चूड़ी पहन ले सन, साड़ी पहन ले लोग, क्योंकि लड़की इस बात का गुस्सा दिखाती है कि विजय यादव का इतना हिम्मत हो गया कि वो तीन राजपूत लड़कों को पकड़कर पिटवाता है और इतना पिटवाता है कि एक लड़का एक राजपूत युवक दुनिया छोड़कर चला जाता है। अब पूरी की पूरी लड़ाई यहीं पर ठहरी हुई है। इधर Twitter पर आप ऐसे कई सारे पोस्ट देख सकते हैं जिसमें उसको नरसंहार बताते हुए ट्रेंड कराया जा रहा है। कहा जा रहा है कि इस पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। लोग कह रहे हैं कि विजय यादव सत्ताधारी पक्ष के करीबी हैं और इसी कारण से स्थानीय विधायक का उनको समर्थन है और स्थानीय विधायक सत्ता पक्ष सबका प्रभाव है कि प्रशासन विजय यादव को कुछ नहीं कर रही है, विजय यादव के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। हालांकि दूसरी तरफ जो पुलिस है, जो प्रशासन है, वो पुलिस प्रशासन कह रही है कि हमारे तरफ से कार्रवाई की जा रही है, बस कोई अफवाह न फैलाए। इसके संबंध में कल एक सूचना जारी की गई। प्रशासन ने उसमें लिखा है कि दिनांक दो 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 हजार तेईस को मांझी थाना के मुबारकपुर गांव में तीन व्यक्तियों के साथ मारपीट की गई, जिसमें से एक की मृत्यु हो गई। इसके संबंध में मांझी थाना कांड संख्या अड़तीस बट्टा तेईस दर्ज किया गया। इसमें एक प्राथमिकी अभियुक्त जतुल राय, जिसके पिता का नाम स्वर्गीय मथुरा यादव, एवं एक अप्राथमिकी अभियुक्त अभिषेक उर्फ जिसका पिता का नाम है भीम यादव, उसकी गिरफ्तारी हो गई। मतलब कि छपरा पुलिस प्रशासन कह रही है कि दो लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन जो असली आरोपी हैं, जिसके ऊपर आरोप लग रहा है कि विजय यादव ने यह सब कुछ कराया, उस विजय यादव को लेकर छपरा में पूरा माहौल है। अब सीधे तौर पर देखिए तो छपरा में एक तरफ राजपूत समाज गोलबंद है, क्योंकि उसको लगता है कि सत्ता में रहने के कारण, सत्ता के प्रभाव के कारण, सत्ता का समर्थन हासिल होने के कारण कोई एक जाति का दबंग आदमी उनके जाति के लड़कों को मारता है, पीटता है और पूरा का पूरा माहौल ग्राउंड पर इसी बात को लेकर गरमाया हुआ है कि आखिरकार पुलिस प्रशासन के ऊपर किसका दबाव है। फिलहाल पुलिस प्रशासन गिरफ्तारी कर रही है। हमको उम्मीद है कि पुलिस प्रशासन असली जो अभियुक्त होंगे, असली जो अपराधी होंगे, उनको पकड़ेगी, चाहे वो कोई मुखिया का पति हो, चाहे वो कितना भी बड़ा व्यक्ति हो, कानून के लिहाज से उसको सजा मिलनी चाहिए। बाकी अब आगे देखना होगा कि इस खबर में क्या कुछ नया अपडेट, क्या कुछ नई जानकारी आती है। फिलहाल दो लड़कों को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है, लेकिन मामला एकदम तूल पकड़ चुका है। लोग कह रहे हैं कि यादव और राजपूत की लड़ाई वहां पर ग्राउंड में बन चुकी है। गांव में ऐसा माहौल है कि वहां पर पुलिस वाले तैनात हैं, पुलिस खड़ी है, क्योंकि पुलिस को शक है कि अगर थोड़ी भी ढिलाई दी गई तो कुछ और बुरा हो सकता है। बाकी इसके संबंध में आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी अपडेट आएगा सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन के साथ आगे भी जुड़े रहिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।